नमस्कार सुवागत है आप सभी का गोल्डेन इंडिया की इस प्रैस वीडियो में तो चलिए जानते कि आज सोने और चांदी के बाव में क्या बड़ा बदलाव देखने को मिला है और इसे के साथ में आज की पांच बड़ी खबरे निकल कर आ रही है जो की सरकार की ओर से लोकडाउन को लेकर है आम आदमी के लिए काफी महत्वपूर्ण खबरे है ज्यादा समय जाया ना करते हुए हम जानते है आज की बड़ी खबरों को लेकिन आपसे एक छोटे से गुजारिस है कि इस वीडियो को लाइक करने के साथ में चनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी मत बुलिएगा ताकि आपको सबसे पहले काम की खबरों की जानकारी ऐसे ही मिलती रहेगी आज की पहली खबर है मुंबई की मिट्टी में मिल गए इर्फान खान लोकडाउन की विज़े से अंती मियात्रा में नहीं हुई बिल जी आ दोस्तों बॉलिबूर के बेमिसाल एक्टर इर्फान खान लंबी बिमारी के बाद इस दुनिया को अलविदा के गए 53 साल की उमर में मुंबई के कोकीला बेन हस्पताल में उन्होंने आखरी सांस ली और इस लोकडाउन के बीच में इर्फान खान दुनिया को अलविदा के गए देश में चल रहे लोकडाउन की वज़े से मातर 20 लोग इंकी अंती मियात्रा में सामिल हो पाये थे इर्फान खान के निदन पर पीएम मोदी ने भी दुख जताया बोले सिनेमा और रंगमंच की दुनिया के लिए बड़ी शती प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीटर के जरिए इर्फान खान को अंतिम शर्दान जली दी अभी नेता इर्फान कान की मौत पर राश्टपती रामनात गोविन ने भी दुख जताया चलिए अगली कबर है बड़ा फैसला अब अपने गर लोट सकेंगे लोकडाउन में फसे लोग गरम अंतराले ने जारी की गाइडलाइन जी आ दोस्तो इस बीमारी को रोकने के लिए देश पर में लगाए गई लोकडाउन के बाद गरम अंतराले की ओर से एक बड़ी एडवाईजरी जारी की गई है और इसके लिए राज्य की सरकारों को बसों की वेवस्ता भी करनी होगी गरम अंतराले की जारी गाइडलाइन के मुतावित अगर किसी राज्य में फसा कोई व्यक्ती दूसरे राज्य में जाना चाता है तो इसके लिए दोनों राज्यों की सरकारों को आपस में बाचित करके उप्यूक्त कदम उठाने होंगे लोगों को सड़क के रास्तों से गर ले जाया जाएगा लोगों को वेजने के लिए सबी तरह के मेडिकल जाच भी की जाएगी यदि किसी व्यक्ति में बीमारी के कोई भी लक्सन नहीं है तो उने दूसरे राज़े में जाने की अनुमती दे दी जाएगी ग्रम अंतराले की ओर से ओफिसली इसका अनौसमेंट किया गया है और इसकी एड़वाईजरी भी जारी की गयी है जो कि आप स्क्रीन के उपर भी देख सकते हैं और इसे बीच एक और बड़ी खबर है पंजाब में बढ़ा दो हफ़तों के लिए लोकडाउन जी हाँ दोस्तों पंजाब की सरकार ने दो हफ़तों के लिए लोकडाउन को और भी आगे बढ़ा दिया है बता दे कि देश बर में 3 मई को लोकडाउन खतम होना है लेकिन पं प्तरों को खूला जाएगा जिसमें मात्र 30% स्टाप को आने की मंजूरी मिली है अगली कपर है 10,000 रुपए गारंटीड आमदनी वाली स्कीम को सरकार फिट कर सकती है सुरू साथ में मिलेंगे ये फायदे जिया दोस्तों देश में जारी लॉकडाउन की परिसानियों के प्रिष्ट नागरिकों को स्थाई मासिक आमदनी का विकल्प देने के लिए सुरू की जा सकती है प्रदान मंत्री वय वंदना योजना में 10,000 रुपए प्रती मेना की गारंटी सरकार की और से दी जाती है जैसे इसको लेकर सरकार की और से कोई दिसान निर्देश या फिर विद्यालेव से कहा कि नए चात्रों के लिए सितंबर से और पहले से पंजीकृत चात्रों के लिए अगस के महिने से सैक्सानिक सत्र सुरू किये जा सकते है मौसम को लेकर अगली खबर है कि आज यूपी में आंदी बारिस के आसार मौसम विभाग ने जारी किया पुरवा दिल्ली महराष्टरा बिहार समेत पांच राज्यों ने बताए उनके एकजीट प्लान जीया दोस्तों देशपर में जारी लोकडाउन तीन मई को खतम होने बाला है लेकिन इसके बावजूद भी कई तरह की अटकले सामने आई है इस चीनी मामारी का खत्रा अभी भी टला नहीं है यदि केंदर सरकार लोकडाउन को हटा भी देती है तो राज्य सरकारों के पास में यह अधिकार है कि वे अपने राज्य में लोकडाउन की मियाद को बढ़ा सकते है एक न्यूज चैनल के कारेकरम में राजस्तान दिल्ली महराष्टरा बिहार और 36 गड़ की मंतरि परट 22 केरेट के सुने में देखने को मिली है जिसके बाद 1 गराम के नुसार सुने का दाम 4,534 रुपे 8 गराम के नुसार 36,272 रुपे 5,5 stop 14400 रुपे 22 केरेट गोल्ड की कीमत की तो तो एक ग्राम के नुसार 4,702 रुपे, आट ग्राम के नुसार 37,616 रुपे, प्रती दस ग्राम के नुसार 1230 रुपे की गिरावट देखने को मिली, जिसके बाद 47,020 रुपे, और 100 ग्राम के नुसार 4,07,200 रुपे, 24 केरेट गोल्ड की कीमत चल रही है, इसी के साथ में बात करें, भारत के बड़े सेरों में, 22 केरेट और 24 केरेट के नुसार सुने की दाम की बड़े सेरों में, तो देख सकते हैं, स्क्रीन के उपर, चिन्नई, मुंबई, नई दिली, कुलकत्ता, बैंगलोर, एधराबाद, केरल, पूने, बड़ुदा, एहमदबा, जेपूर, लकनव, कोयमबटूर, मदुरे, विजेबड़ा, पतना, नागपूर, चंडिगड, सूरत, पुमनेशवर, मैंगलोर, विजाकावटनम, नासिक, और मैसूर की प्राइज, इसक्रीन के उपर दी गई है, वहीं बात करें, चांदी के दामकी, तो प्रती किलोग्राम के नुसार, 42,050 रुपे पर चांदी पहुँच चुकी है, और इसे के साथ में, आज का सामन्ने ग्यान का प्रशन है, कि बीहू किस राज्य का प्रसित त्यवार है, इसका जवाब नीचे कमेंट करके बताईए, और इस वीडियो को लाइक किजिए, आज की हमारी विनर का नाम है सबनम निशा, जिन्नोंने गोल्डन इंडिया टीम की तरफ से जिता है, सप्राइजिंग पे टियम कैस, तो इस तरह से आप भी सवालों के सही जवाब देकर, जित सकते हैं, गोल्डन इंडिया टीम की इसे ही मिलते रहेगी